प्रोसेस करिको दावा थुरू नियु आलगर्दीम थुरू परामिडर टिमिन करिको प्रोसेसिं करिको दावा अमरे थि उद्यक्राइश हाु ची आमरे ज़ो माइक्रो घृट्रीम थुरू थुरू फोल्टाईक विन बेटरी और फूल्सेल सोट अल तौल दीसस्ट्राइश हार सुट्विश्ट्वन थुरू भांगर्डरीम थुरू ग्रिट्वाशार प्रमेडरे कनेक्टेट तो युजल ग्रीड और मायेक्रो ग्रीड माये बी आइसोलेटेड. सो ये वार करे आमारा काण होची ना ए जो माइक्रो ग्रृड रे कन होची ना आमारा प्रत्थुमे सेंसर दो che should signal जाओ जाओ जी ना कौंट्रोलर कु सो controller signal दोची एक्ट्वाटिक signal को ठो कॉंट्रोल करया पाई microgrid को ए जो communication जह है तो microgrid रे communication involved होची तो सेर्थीपाई microgrid are more prone to cyber-attack तो cyber-attack पर रोख्या करया पाई हामें काण कोरके ना ए हिप well optimization algorithm मा आमें develop कर चू तो ए ठिरे कोर होची ना any type of for example time delay, false data injection, बाँ मालवेर इसभू अनी टाइप आप आप आटेकल है कि भी ते आबर माइक्रोगर की रख्या कर पारे वा सेट हाँ जी अमरा उद्देश तो इथिरे कॉन हुए ना अल दी इंपूट्स वाटावर इंपूट्स टेकन थू सेंसर दाट विल गोस्टो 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 कउसर पहत आफ गोस्टोड गोस्टो गुटा प्लख आप थिरू को जा भू सेटा गोस्तों तो सेट एप अड़ रूम अटेकक बावरें शोट वाद की कावट्वेज़ेन्श वनसे नियुट इम सी आपघ donor मैं इपनी लिपने आपिटेसिह गोस्टो गोस्टों आप zar वेल तर जो प्रे कुछ शिकार करे, शेकान करे ना वेल इप डिप समुद्र लेबल लु बहुत तड़क चाल जायकी, शेकान करे ना बॉबल प्रेट करे. So, that bubble is in the form of a ring. And in the surface, so, all the fishes are different birds. So, they get trapped and the well taken all these things. So, well रह उद्ध्यश होजी किमिती तार प्रेय कुच्चर करे वो, समुद्र लेख एत्त्य उड़े अच्छी जिन्सभीत्रू किमिती से फीश कुच्चर करे वो, सेटा होजी हुद्ध्यश होजी, कि अमरे थी उद्ध्यश होजी, केविती आमरे पारामिटर अगो प्रपरली तुन करिभू, so that आमरो कॉंट्रोलर ता ठीक भावरा डेभलोप है पारिभू तु कॉंट्रोल दी माइक्रोग्रीड, तो सही पारम्रो जो चिकार करिवा तरीका टागवा में नहींगी, आमरो जो मैथमेटिकाल मोडिलिंग डेभलोप करचु, आमरो अल्गर्दिमा में मोडिफाय करिगी, आमरो यह पारमेटर रोड़ा प्रपली तुन करचु, तो यह तरह कहन होची, ज़तले पारमेटर रोड़ा प्रपली तुन होची, तो control signal, whatever we want to fit to the different individual element, so that becomes more perfect, so control signal perfect हेला फालर कॉन होची, ना frequency जो आमरो आइदर कम ही थी भो, किमभा बेशी ही थी भो, so now we can control our frequency, so in यह बढ़िभाबर है, आमरो microgrid जो blackout ही, माना करदो frequency कम बेशी हले, synchronization problem हाब, synchronization problem हाब हले, microgrid cannot be connected to the grid, so यह बुले, यह बुश्थिच्योशन रेकांड हुए ना blackout हुए, so microgrid को ब्लाकाउट हुए बंची पारुची यूजिंग इस ट्राइक वो टेक्निव आमे रिन्वेबल एनर्जी रे कम कोरचु, जमती solar energy, यह आमा wind setup, जमती solar energy generate हो जमती solar energy generate होची, laboratory scale रहा, पुटे microgrid को रहा हुची, जोठी के आमारा control रहा different structures अच्छी, इसे अब हैले आमारा real time results दोची, system, से यह आमे grid भी integration कोरी परचु, जमती system टा है इची, जोठी किछी malware हेला, किछी time delay हेला, और frequency जेतरे आमारा microgrid run करिया को था, जोठी आमारा grid run करिया को था, जेते system, जेते voltage, जेते frequency run करिया को था, सेटु जोदी किछी भी उपरतलों को deviate हब, ताह आले आमे सेटा को केमती control करी परिवा, आमारा सब्बू वेले, आमारा system 230 volt रे, नाले 440 volt रे run करू, सेथी पर है आमे और frequency, standard frequency रे run करू, time delay ना ही कि, जेमती आमारा सब्बू system ठीक से चाली वा, grid ठीक रे चाली वा, सेथी पर है आमे different control structure लगे कि, से सबको control करू चू, जेमती lab रे देखी ले कि, आमे फोटो वोल्टेक सेल लगे ची, जोड़ा हमे solar cell को चू, wind energy system लगे ची, आमे super capacitor और fuel cell लगे पर चू, जोड़ा कि, आमारा बैटरी रा किछी frequency deviation है ले, से तारो high frequency पाट्टा नब और disturbance टाको control करी वा, तो सेथी पर हैं, आमे से सबगो control करिया पाई, different optimization टेकनिक लगो चू, जेमती सार कोईले blue well technique, से टेकनिक यूज करी कि, आमे frequency control, voltage control और time delay से सबगो, एनी cyber attack, outside of grid attacks को आमे control करी पार चू. जेनल लोको पहीं कहा हो पर ना, जेनल लोको जेदावल तांक घहरे निजे electricity यूज करचोंती, तांको electricity से quality power पावान थू, पोटे constant frequency रे, constant voltage रे, voltage fluctuation ना हूँ, कोने शी जदी आमार गरम दिनेर आम देखे लेके आमारा घहरे power fluctuation हूँची, जेजिन छेटा ना हूँ, सेधी पाई microgrid रो बहुती important रोल अची, जेकि microgrid जदी आमे install करूची आमारा grid रे, शो दाट आमारा जो power shortage आउटी electricity रो, तार आउँ shortage हबनी आमे यूज करी पारिवा, आउँ जो आमारा fossil fuel, coal आउँ ए जो environment pollution करूची, सेत्रुबी आमेरे ये करी पारिवा, जदी आमेरे renewable energy को यूज करी पारिवा, आमेरे electricity रे, तो नुकर यारा बहुती important राची, आउँ microgrid को implement करिया पाई, जदी आउँ cyber attack थुरू रे microgrid disturbance, ताक्को आमें mitigate करिया पाई, बहुती ये को दखीबू, तो सेत्रुबी आमेरे microgrid साइबर आटक नो हो, सेत्रुबी आल्गर्दीम्ता मियू आल्गर्दीम्ता एको ठीक से implement करिया पाई, रिसर्च करू थुलू पाखापा की दिवत्ति निवर्स है लानी, तो फाइनली आमें लास्ट येर आमें सक्सेस पाई लू, अजोटे की वेलिडेट करी की हमें कारेस्मेंडिंग पेपर भी पॉब्लीज करी चाहिए। सर ये जो रिसर्च है ये अभी रिसेंटली पॉब्लीज हुई है फ्रॉम ग्रूप ऑफ प्रोफेसर रे, जो की हमारे प्रोफेसर हैं Department of Electrical Engineering में और ये जो जर्नल है that is IEEE Transactions on Consumer Electronics और इस पेपर में प्रोफेसर रहे और उनका जो ग्रूप है वो ये बताना चाह रहे हैं की right now the recent cyber attacks on microgrids it has increased और microgrids हैं they are very important why they are very important because हमारा जो power systems है उनके reliability के लिए और उनकी safety के लिए microgrids are very important लेकिन ये जो cyber attacks जो हो रहे हैं उसके लिए what they have done is they have introduced or they have developed new algorithm जिसके कारण की ये जो cyber attacks हैं वो ना हो और ये जो cyber attacks हैं अगर ना हो तो उससे क्या होता है की reliability of these modern power systems and also it enables the microgrids to go through the stable operations और वो stable operations के कारण में क्या है की integration of the renewable energy sources such as solar power and also battery storage तो उसके लिए भी ये बहुत ही एक इंपर्टेंट है तो इसलिए in that particular direction apart from other research works you know whatever our different faculty members they are doing so ये एक बहुत ही एक important research work है and due to this particular research work होगा क्या कि हमारे जो safety security of micro grids through malware या through cyber attacks बो भी जो है उसके उपर में काफी inhibition लगेगा और ये एक बहुत ही useful research है and I congratulate Professor Ray और Department of Electrical Engineering जिन्होंने ये जो research है और ये जो algorithm है उसको developed किया है and this has already been published और this is also one of the very major component जो हमारे अभी recently हमें paired accelerator innovation and research scheme जो है that is called as a pair scheme और उसमें भी Professor Ray जो है he is one of the important member of that particular group और उसके कारण क्या है कि हमारा जो accomplishments है with respect to this pair scheme जहां पर NIT Rahurkela is one of the you know major stakeholder तो काफी अच्छा है उसके